हेलो दोस्तों, welcome to my channel beaprogrammer में। तो आज हम लोग बात करने वाले हैं Diamond Patterns की। ये हमारी तीसरी वीडियो है इस पैटर्न सीरीज़ में। आज हम बात करने वाले हैं इस वाले प्रोग्राम की। तो ये वाला प्रोग्राम हमारा Diamond Pattern जो है, ये हमारा पिरामिड के ऊपर बेस्ड है। जैसे कि हमने ये वाला प्रोग्राम जो किया था पिछली वीडियो में, तो आज हम इसी चीज़ को दूसरे पैटर्न के साथ इंटीग्रेट करके आज हम Diamond Pattern बनाएंगे। ये बहुत ही ईजी है, बहुत ही आराम से हम बना पाएंगे, लॉजिक्स को समझ पाएंगे। तो पहले आज हम इस वीडियो में लॉजिक्स के बारे में बात करेंगे, कैसे हम लॉजिक्स को बनाएं, Diamond Pattern को प्रिंट करने के लिए हम कैसे लूप्स को यूज़ कर सकते हैं। तो अगर आपको भी ऐसा प्रोग्राम बनाना है, Diamond Pattern बनाना है, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि हम सारी कॉन्सेप्ट के बारे में आज बात करेंगे और हम लास्ट में ऐसा प्रोग्राम बहुत ही ईजिली बना पाएंगे। तो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे वीडियो को एक लाइक they दें और हमारे चैनल को नीचे जाके सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन प्लीज़ दबा दीजिएगा। तो चलिए चलते हैं स्क्रीन पे और बनाते हैं अपना Diamond Pattern. अब हमको कौन सा, अब हमको ये वाला डायमंड अगर प्रिंट करना है, अगर आप भी ये वाला डायमंड प्रिंट करना चाहते हैं तो इसका बहुत सिंपल और बहुत ईजी logic है, बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड नहीं है, बस कॉन्सेप्ट के ऊपर है, लॉजिक्स कैसे क्रिएट करते हैं। तो चलिए देखते हैं पहले इस प्रोग्राम के बारे में। तो पहले अगर आपको ये प्रोग्राम देखना है तो इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो पहला logic बनाने के लिए पहला ट्रिक क्या आता है, पहले तो जो हमारी स्क्रीन है, ठीक है, उसको हम डिवाइड कर देते हैं कई ब्लॉक्स और कॉलम्स में, जिसको हम रोज़ और कॉलम्स कहते हैं। रोज़ को हम आई से डिनोट करते हैं और कॉलम्स को हम जे से डिनोट कर दिए, ठीक है। अब जे की वैल्यू जो होती है हमारी, वो स्टार प्रिंट करती है। जो पैटर्न स्टार या कोई भी हमको स्पेशल कैरेक्टर प्रिंट करना है वो हम जे के थ्रू करते हैं, ठीक है। अब देखो पहली बात, ये मेरा कॉन्सेप्ट है, ये कोई ऐसा रूल नहीं है, ये हम अपने तरीके से बता रहे हैं। अब देखो पहला चीज़ क्या आता है इसमें ना, अब पहला चीज़ देखो, पहला प्रिंट हुआ, यहाँ पे दो स्पेस इधर प्रिंट हुए, दो स्पेस उधर हैं, ठीक है। उसके बाद इधर देखो एक स्पेस तीन स्टार। अब देखो यहाँ पे कितना स्पेस है, एक स्पेस है, दो स्पेस है, यहाँ पे एक स्पेस है। अब अगले वाले में एक भी स्पेस नहीं आएगा, ठीक है। पांच स्टार आ गया, फिर स्पेस चालू होगा, एक स्पेस आया, फिर दो स्पेस आएगा। अब इस प्रोग्राम को अगर हम विजुअलाइज करें ना सही से, तो एक चीज़ हमको पैटर्न एक मिल रहा है। क्या पैटर्न मिल रहा है कि ये मेरा पिरामिड है एक, ये मेरा, ये इतना पोर्शन मेरा पिरामिड है। ये पिरामिड नहीं लग रहा है यहाँ से यहाँ तक, ये पिरामिड लग रहा है ना जो हमने पिछले वीडियो में किया था, ये उसी का logic इसमें हम लगाएंगे, वही logic हम सेम इसमें लगाएंगे, स्पेस का भी और क्या नाम है स्टार प्रिंट का भी। तो अगर जिसने नहीं देखा तो डिस्क्रिप्शन जाके पहले वो वीडियो देख ले, बहुत इंपॉर्टेंट है। तो जैसे स्टार प्रिंट हुआ मेरा, ये प्रिंट हो गया, ये मेरा आधा है, ठीक है, आधा मेरा मेरा पिरामिड है, और दूसरा हाफ जो है ये हम दूसरा पैटर्न प्रिंट हो रहा है, ठीक है। ये दो पैटर्न है, एक पैटर्न डायमंड जो है उसमें दो पैटर्न छिपे हुए हैं।
एक मेरा पिरामिड है और दूसरा मेरा जो प्रिंट हो रहा है, दूसरा मेरा जो प्रिंट हो रहा है ये क्या है, इसका नाम है, इसका नाम ये सेकंड, ये मेरा सेकंड पैटर्न। एक पिरामिड है जो हम पहचान लिए, जो हम पिछले वीडियो में कहते हैं, एक सेकंड पैटर्न है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखो, यहाँ पे एन की वैल्यू जो है ना, एन की वैल्यू यहाँ पे थ्री है। एन की वैल्यू थ्री क्यों है? थ्री इसलिए है क्योंकि देखो अब यहाँ से लेके ये रो नंबर नहीं बताएगा। अगर हमको एक बढ़िया सा, अगर हम पिरामिड प्रिंट करते ना तो ये रो की वैल्यू थ्री है, ठीक है, तीन रो है। लेकिन अगर हमको डायमंड प्रिंट करना है तो हमको रो अगर थ्री देना तभी भी हमको खुद से प्रोग्राम को ऐसे बनाना पड़ेगा कि वो अच्छे से मतलब डायमंड को सेट करे, एक डायमंड, एक डायमंड को सेट करे, ठीक है। तो वो हमको खुद से प्रोग्राम में करना पड़ेगा। अगर यूज़र थ्री वैल्यू दे तो ऐसा प्रोग्राम प्रिंट हो। ये मेरा logic. अब देखो मेरा logic क्या होगा। स्पेस के लिए हम क्या करेंगे, स्पेस कितना है यहाँ पे, पहले देखो एक दो, ठीक है, दो स्पेस है, फिर एक स्पेस है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है देखो, यहाँ पे अगर आई की वैल्यू वन है, ठीक है, और स्पेस मेरे एन की वैल्यू थ्री है। अब देखो यहाँ पे स्पेस प्रिंट करने के लिए पहले हम क्या करेंगे, पहले सिंपल है, ठीक है, पहले हम क्या करेंगे, पहले हम इतना जो है ना, इसके लिए जो मेरा नंबर है यहाँ पे एक वेरिएबल हम डिफाइन कर देंगे स्पेस। ये क्या करेगा, ये मेरा नंबर पहले मेरा क्या करेगा, नंबर माइनस वन स्पेस पहले रहेगा। तीन है, मेरा नंबर तीन है और स्पेस कितना है, स्पेस मेरा स्टार्टिंग में कितना आ रहा है, स्पेस मेरा आ रहा है थ्री माइनस वन, दो स्पेस है। उसके बाद अगले में हम एन माइनस माइनस कर देंगे, स्पेस कितना हो जाएगा टू, टू माइनस वन हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे कितना था, यहाँ पे था three minus one, two space आया। उसके बाद फिर माइनस माइनस होगा स्पेस, उसके बाद स्पेस हो जाएगा वन, फिर माइनस माइनस हो जाएगा, स्पेस जीरो हो जाएगा, ठीक है। तो ये मेरा हो गया स्पेस का logic ऊपर वाले पैटर्न के लिए, ठीक है। अब देखो स्टार मेरा कितने बार प्रिंट हो रहा है, स्टार मेरा सेम जैसे हम पिछले में किए थे पिरामिड के लिए वही है। कितना है, two into I minus one, two into I minus one, I की वैल्यू वन है, टू इंटू आई कितना हुआ टू और माइनस वन एक star, two into I minus one, I की वैल्यू टू है, two into I minus one कितना हुआ three star, two into I minus one, I की वैल्यू अगर थ्री है तो सिक्स फाइव स्टार, ठीक है, माइनस वन कर दिए सिक्स में से फाइव स्टार, ठीक है। यहाँ तक के लिए मेरा logic बन गया। अब नीचे वाले के logic देखो, अब नीचे वाले क्या करेंगे, नीचे वाला मेरा पहले तो अब ऊपर मेरा इंक्रीमेंट मतलब इंक्रीजिंग से डिक्रीजिंग हो रहा है स्पेस का logic, और मेरा नीचे वाले में डिक्रीजिंग से इंक्रीजिंग हो रहा है। तो यहाँ पे स्पेस की वैल्यू देखो पहले वन है, फिर टू हुई, ठीक है, अगर आगे होता तो फिर थ्री होती, ऐसे ही बढ़ता रहता ना, मतलब ऐसे ही होता ना। तो यहाँ पे अगर दो है, अब यहाँ पे स्पेस का logic क्या होगा, मेरा स्पेस का logic होगा स्पेस इज इक्वल टू, पहले हम डिफाइन कर देंगे वन, ठीक है, वन पहले डिफाइन कर दी, उसके बाद स्पेस हम प्लस प्लस करते जाएंगे क्योंकि एक एक स्पेस बढ़ रहा है, ऐसा नहीं ना अचानक से बढ़ जा रहा है, एक एक स्पेस बढ़ रहा है। पहले में वन है, I is equal to four है, वहां पे स्पेस वन है, अगर आई फोर है तो स्पेस वन है, ठीक है।
S P is equal to one. अगर मेरा आई फाइव है तो स्पेस कितना आ रहा है, स्पेस इक्वल टू, तो एक एक बढ़ रहा है ना, तो इंक्रीमेंट हम कर देंगे। और आई के लिए हम क्या करेंगे, अब देखो यहाँ पे मेरी एन की वैल्यू कितनी है, थ्री है, ठीक है। यहाँ पे स्टार कितना प्रिंट हुआ, थ्री प्रिंट हुआ, फिर वन प्रिंट हुआ। यहाँ पे हम लॉजिक्स कैसे बनाए, लॉजिक देखो मेरा क्या होगा ना, अगर मेरी आई की वैल्यू फोर है तो मेरा तीन स्टार प्रिंट हो रहा है, यानी कि टू इंटू स्टार कितने बार प्रिंट हो रहा है, two into n minus i minus one, ठीक है। इसको हम कैलकुलेट अगर करें, अब देखो इसको हम कैलकुलेट करने के लिए देखो आई फोर यहाँ पे है, लेकिन जब हम दूसरा लूप चलाएंगे तो I one से चलाएंगे, ये I one होगा, आई टू होगा, ठीक है। दूसरा लूप, ये मेरा अलग एक प्रोग्राम है, ये नीचे वाला अलग है, तो इसके लिए फिर से आई इनिशियलाइज करना पड़ेगा ना, आई बराबर वन, आई बराबर टू, ठीक है। तो इसको हम कैसे करेंगे, तो इसको प्रिंट करने के लिए सिंपल लॉजिक क्या है मेरा, सिंपल लॉजिक है कि मेरा j is equal to कितना होगा, j is equal to होगा टू इंटू, ठीक है, n minus i minus one, ठीक है। इसको हम अगर देखें सही से तो j की वैल्यू हम कितना, j star कितने बार प्रिंट हो रहा है, अगर हम i की वैल्यू वन रखें और n की वैल्यू मेरी थ्री है तो two into three minus one minus one, ठीक है। इसकी वैल्यू कितनी आई, थ्री माइनस वन मेरा हो गया टू, टू इंटू टू हो गया फोर, फोर माइनस वन थ्री। अब मेरा कितना प्रिंट हुआ, यहाँ पे मेरा तीन स्टार प्रिंट हो गया है। ऐसे ही हम वही वाला फॉर्मूला लगाए, यहाँ पे वन आ जाएगा, ठीक है। तो इसको हम कोड करते हैं। अब इसको हम प्रोग्राम के थ्रू देखते हैं, विजुअल स्टूडियो में चलते हैं और कोड करते हैं इस प्रोग्राम को। चलिए चलते हैं। अब देखो मैंने एक स्ट्रक्चर बना लिया प्रोग्राम का, इंपॉर्टेंट हेडर फाइल्स डिफाइन कर दी। अब देखो हमको किस किस चीज़ की जरूरत, पहले एन चाहिए रो के लिए, ठीक है, आई चाहिए, जे चाहिए, और क्या चाहिए, स्पेस एक चाहिए, स्पेस हमको प्रिंट करने के लिए एक स्पेस चाहिए, ठीक है। अब यहाँ पे पहले हम यूजर से नंबर ऑफ रोज मांग लेते हैं। यहाँ पे देखो हम मांग लिए enter number of rows in diamond, ठीक है। अब यहाँ पे हम नंबर इनपुट लेने के लिए क्या करते हैं, मॉड डी लगाते हैं स्कैन एफ में, क्योंकि इंटीजर इनपुट है, और एंड परसेंट एन, ठीक है। यहाँ पे मेरा इनपुट आ गया। अब हम क्या करेंगे, अब हम यहाँ पे स्पेस की वैल्यू प्रिंट क्या करेंगे, स्पेस की वैल्यू मेरी स्टार्टिंग में मेरा क्या हो रहा है, एन माइनस वन से चल रहा है, ठीक है। स्पेस जो नंबर है उससे एक माइनस है, हमने देखा अभी स्पेस एक माइनस है, तो space is equal to n minus one से डिफाइन कर दिए। और यहाँ पे नॉर्मल पहले हम लूप चलाए किसके लिए, पहले लूप चलाएंगे हम रो प्रिंट करने के लिए। तो i is equal to कहाँ से, वन से लेके i less than equal to n तक, i plus plus. ये मेरा लूप प्रिंट हो गया। ये लूप किस लिए है, ये लूप है मेरा नंबर ऑफ रोज के लिए, ठीक है। पहला ये जो अपर है इसके लिए है। अब देखो अब यहाँ पे दूसरा लूप चलेगा किसके लिए, स्पेस के लिए। अब यहाँ पे दूसरा लूप इंट एस एक ले लो। इंट एस क्या करेगा, स्पेस, स्पेस को प्रिंट करने के लिए है। Int s is equal to कितना, int s is equal to one, s is s less than equal to कितना तक चलेगा, स्पेस तक, और एस प्लस प्लस, ठीक है। अब यहाँ पे स्पेस प्रिंट करा दो, स्पेस प्रिंट कर दिया।
फिर क्या करेगा, फिर यहाँ पे अब यहाँ पे स्पेस को घटाना भी तो है, डिक्रीमेंट करना है एक एक, तभी ना एक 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 कम होगा स्पेस किनारे किनारे से। यहाँ पे हम स्पेस प्रिंट कर दिए। अब यहाँ दूसरा क्या चाहिए, दूसरा हमको जे से स्टार प्रिंट कराना है, तो यहाँ पे हम जे लिए। अब यहाँ पे एक और लूप लगेगा जे, जे से स्टार प्रिंट कराने के लिए, तो जे इज इक्वल टू कहाँ से चलेगा, अब देखो j is equal to one, j less than equal to कितना, two into I minus one, ठीक है, नॉर्मल logic है वही सेम पिछला वाला, जे प्लस प्लस कर दिए। अब यहाँ पे मेरा क्या होगा, प्रिंट एफ। अब यहाँ पे हम स्टार प्रिंट कर दिए। अब क्या करेगा, अब इस लूप से बाहर निकलो। अब इस वाले लूप के जब बाहर आएगा तो यहाँ पे हमको लाइन चेंज करने के लिए क्या करना पड़ेगा, बैक स्लैश एन डालना पड़ेगा। तो ये मेरा अपर हाफ बन चुका है। इसको हम अगर चलाएं, ये पिछला वाला प्रोग्राम है, चलाएं क्या, सेम पिछला वाला प्रोग्राम है जो हमने पिरामिड वाला किया था। अब इसका नीचे वाला पार्ट प्रिंट करने के लिए क्या करेंगे, अब आगे पहले स्पेस डिफाइन करेंगे। एक स्पेस कितना होना चाहिए, स्पेस वन से शुरू होना चाहिए। स्पेस अब छोटे से बड़ा होगा तो वन से स्पेस शुरू हो रहा है। फिर यहाँ पे पहला लूप चलाएंगे किसके लिए, रो के लिए। I is equal to one, I less than equal to n minus one, ठीक है, एन माइनस वन करेंगे क्योंकि अब मेरा ऊपर से एक कम रो हो जाएगा, ठीक है, आई माइनस वन। अब डायमंड का शेप लाना है तो हम एन माइनस वन कर दिया, एन माइनस वन तक, फिर आई प्लस प्लस हम चला दिए। अब देखो क्या करेंगे इसके अंदर, इसके अंदर अब logic लिखेंगे पहले स्पेस का। स्पेस का logic लिखने के लिए सिंपल वही चीज, ठीक है, इंट एस लिए, इंट एस क्या करेगा, int s is equal to one, int s is equal to one ले लिए, s less than equal to कितना, स्पेस, ठीक है, और एस प्लस प्लस, ठीक है, एस प्लस प्लस हो जाएगा। और यहाँ पे स्पेस प्रिंट करना है, प्रिंट एफ, प्रिंट एफ किए क्या, स्पे, ये स्पेस कर दिए, ठीक है। और यहाँ पे क्या करेगा, इस, अब यहाँ क्या करेगा, स्पेस प्लस प्लस, एक एक स्पेस बढ़ाना भी तो है, आगे जैसे जाएगा तैसे तैसे स्पेस बढ़ रहा है किनारे किनारे नीचे वाले पैटर्न में। अब मेरा इस वाले पैटर्न में देखो, नीचे वाला पैटर्न जो है उसमें मेरा स्पेस इंक्रीज हो रहा है ऊपर से नीचे, तो स्पेस प्लस प्लस। अब स्टार प्रिंट करने के लिए क्या चाहिए था, j is equal to one से चलता है, और जे लेस देन कहाँ से चलता है, j less than equal to two into n minus i minus one, n minus i minus one. और यहाँ पे क्या करेंगे, जे प्लस प्लस। अब ये मेरा प्रिंट करेगा क्या, ये मेरा स्टार प्रिंट करने के काम आएगा। स्टार प्रिंट कर दिए। अब अगले लाइन में क्या करेंगे, अगले लाइन में सिंपल जैसे लूप से बाहर निकलेगा प्रिंट एफ कर देंगे। प्रिंट एफ हम क्या करेंगे, back slash n, line change भी तो करना है, नहीं तो एक ही लाइन में सब प्रिंट कर देगा। अब इसको हम रन करते हैं पहले तो। यहाँ पे देखो मैंने एक छोटी सी गलती की है, क्या, ये स्पेस माइनस माइनस जो है ना, ये मेरा इसके लूप के बाहर होगा और ऊपर वाला नीचे वाला भी स्पेस प्लस प्लस लूप के बाहर होगा। अब यहाँ पे अगर हम चाहें ना तो ये वाला ये हटा सकते हैं क्योंकि मेरा एक ही स्टेटमेंट है, तो हम इसको हटा भी सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इस पर। अब जब हम इसको कंपाइल करते हैं जीसीसी लिख के, जीसीसी डायमंड डॉट सी, ठीक है, उसके बाद फ्लैग हो डी आई ए, ठीक है, डी आई ए नाम से हम इसका एक सी फाइल बना रहे हैं। अब जब हम डी आई ए को रन करेंगे तो यहाँ पे एंटर द नंबर मांगेगा। जैसे हम सेवन देते हैं ना, एक बहुत ही अच्छा सा एक मेरा पैटर्न प्रिंट कर देगा। अगर आपको इसको अच्छे से विजुलाइज करना है तो हम सी एम डी में कर सकते हैं। सी एम डी में गए, उसके बाद पहले हम इसके डायरेक्टरी में चले जाते हैं। इसकी डायरेक्टरी कहाँ पे है, ये मेरी डायरेक्टरी है, कॉपी कर लेते हैं यहाँ से, और यहाँ पे हम सी डी करके इसकी डायरेक्टरी में गए। अब जैसे इसकी डायरेक्टरी में गए ना, अब यहाँ पे डी आई ए हम जब चलाते हैं तो यहाँ पे नंबर ऑफ रोज़ मांगता है एट, एक और दोगे ना तो और अच्छे से प्रिंट करेगा ये। एंड ये, ये देखो मेरा अच्छा वाला प्रोग्राम ये मेरा प्रिंट हो गया। ये देखो ये मेरा प्रोग्राम प्रिंट हो गया, ये है मेरा डायमंड, ठीक है। तो ये हमारी पैटर्न की सीरीज़ है, ये हमारी तीसरी वीडियो थी पैटर्न के ऊपर, Diamond Pattern. इससे पहले भी दो पैटर्न किया हुआ है, लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके दोनों पैटर्न को देख लें। तो सोशल मीडिया के सारे लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहाँ से जाके आप हमें फॉलो करें और बहुत से क्विजेज होते हैं वहाँ पार्टिसिपेट करें।